हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही काम की वीडियो। इसमें आपको देखने को मिलेंगे कुछ ऐसे यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स। इससे आपके काम तो आसान होंगे ही, साथ ही साथ फ्रीजर को लेकर कुछ ऐसी मैं टिप्स देने वाली हूँ जिससे आपके ढेर सारे पैसे बचने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा पहला यूज़फुल टिप्स। तो फ्रेंड्स, अभी के टाइम में इतना गर्मी हो चुकी है और इस गर्मी में अगर हम अपने आप का, अपनी सेहत का ध्यान नहीं रखेंगे तो बहुत से हमारी तकलीफ़ बढ़ सकती है, हमारी सेहत ख़राब हो सकती है। तो उसके लिए हमें चाहिए होगी नींबू। तो देखिए, नींबू हमें हर बार अपने फ्रिज में तो रखना ही है और एक बार आप दिन में ज़रूर ये पीजिएगा। अगर कभी कभार क्या होता है कि हम हर बार नींबू नहीं पी सकते तो उस टाइम क्या होता है कि कुछ एनर्जी हमारी डाउन हो जाती है। तो उसके लिए हमें देखिए करना क्या है कि जब भी हम नींबू पानी बनाएं तो उसका जो छिलका होता है इसको आप बिल्कुल भी ना फेंकें। इसको हम कैसे यूज़ करेंगे ताकि हम अपने आप को अच्छे से प्रोटेक्ट रख पाए। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कि जब हम फ्रिज में बोतल रखते हैं पानी का, तो उस बोतल में आपको क्या करना है कि ये जो छिलका है इसको हमें छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि आपके जो टिप्स काम आने वाले हो वो आप मिस कर दो। तो इसलिए आपको पूरा वीडियो देखना है। यहाँ देखिए, मैंने नींबू को कट कर लिया है और अच्छे से इसको बंद करके हम रख देंगे। अब देखिए, ये पानी अगर आप पियोगे तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया काम करेगा। जो भी आपकी दिक्कत है सेहत को लेकर बिगड़ जाती है गर्मियों में, वो सारी ही प्रॉब्लम को दूर करता है। तो ये बहुत ही बढ़िया काम करता है, ज़रूर आप ट्राई करिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टिप की तरफ। और देखिए, यहाँ मैंने लिया है बादाम।
तो देखिए ये
ये जो ड्राई फ्रूट होते हैं इनको भी हमें गर्मियों में किस तरह से खाने चाहिए ताकि हमारे सेहत अच्छे से बनी रहे और कोई भी अगर दिक्कत होती है वो दूर हो जाए। तो हम क्या करते हैं, सीधा इसको ऐसे ही खा लेते हैं, तो ये हमारे बिल्कुल भी काम नहीं करता है। इसके जो भी गुण होते हैं वो हमें नहीं मिल पाते हैं। तो इसके लिए करना क्या होगा कि जब भी हम बादाम खाएं तो उसको पहले देखिए रात भर भिगो देना है। अगर आप सीधा ही इसी में पानी डाल के भिगो दोगे तो भी आपको इतना फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आपको लेना है छोटा सा कुल्हड़। और देखिए, ये अभी इजली से मार्केट में मिल जाता है इस तरह का कुल्हड़। अब देखिए, यहाँ मैंने बादाम डाल दिया है और थोड़ा हम इसमें डाल देंगे पानी। तो अच्छे से हमें रात भर इसको ऐसे ही छोड़ देना है और पूरी तरह से ये जब भीग जाए तब हमें इसको छील के और हो सके तो दूध के साथ इसको लीजिएगा। आप देखोगे कि पंद्रह दिन में जो भी आपकी एनर्जी डाउन हो चुकी है, आपका सर दर्द हो रहा है, आंखों की कमजोरी है, वो सारी ही दूर होती है। तो यहाँ देखिए, मैंने बादाम को भिगो तो दिया है, लेकिन इसको हम बंद कैसे करेंगे? तो इसके लिए हमें चाहिए होगा जाली। तो जाली से आप बंद करके रखिएगा, बहुत ही बढ़िया तरीका है, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी गर्मियाँ हैं और गर्मियों में होता क्या है कि फ्रिज और ये जो कूलर होते हैं, एसी होते हैं, इनकी जो लाइट टेम्परेचर होता है वो इतना बढ़ जाता है और उसकी वजह से हमारे इतनी ज़्यादा बिल आता है। तो उसके लिए करना क्या है कि देखिए, जब हम छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो हमारा जो फ्रिज है उसका खर्चा भी कम आएगा। तो इसके लिए जो भी फ्रीजर में हम एक्स्ट्रा सामान रखते हैं, जैसे कि यहाँ मैंने दो कटोरी रखती है और इस कटोरी को देखिए हमने कैसा रखा है कि दो अलग-अलग करके रखा था, तो ऐसे आपको नहीं रखना है। जो भी अगर एक्स्ट्रा जो सामान होता है वो बिल्कुल भी इसमें नहीं रखना है। जैसे कि यहाँ सब्जी खुली है तो इसको बंद करके रखिएगा। जो भी लिक्विड टाइप के सामान होते हैं, दही, दूध, पानी, ये सबको आप अच्छे से बंद करके ही रखोगे, तभी क्या है कि फ्रिज का वोल्टेज कम होगा और बिजली का बचत भी होगा। तो ये एक छोटी सी टिप्स ज़रूर है, लेकिन आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी। इससे क्या है कि आप जो बिजली का खर्च है, बिल है, उसकी बचत कर पाओगे। तो बहुत ही बढ़िया तरीका है, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। तो चलिए यहाँ देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। यहाँ देखिए मैंने लिया है छलनी, इसमें हमें थोड़ा सा देखिए नमक डाल देना है। नमक डालने के बाद देखिए इसका हम यूज़ कहाँ पर करेंगे, तो देखिए फ्रेंड्स अभी अगर हम फ्रीजर का पूरा ध्यान नहीं रख पाते हैं, वोल्टेज ज़्यादा बढ़ा के इसका रखते हैं तो पूरा बर्फ़ से ये भर जाता है। और होता क्या है कि इससे क्या होता है कि ज़्यादा बिजली खर्च होता है। तो उसके लिए करना क्या है कि आपको ये थोड़ा-थोड़ा नमक डाल देना है, इससे आपका एक्स्ट्रा जो बर्फ़ होता है वो बिल्कुल भी नहीं जमेगा। तो ये बहुत ही यूज़फुल टिप्स है। इससे देखिए आपकी बिजली की बचत भी होगी और ये जो फ्रिज हमारा बार-बार में ख़राब हो जाता है क्योंकि गर्मियों में इसकी गैस क्या है ख़त्म हो जाती है जल्दी से, तो वो भी नहीं होगी। तो अब देखिए हमें फ्रीजर का टेम्परेचर मीडियम में रखना है, ना कि कम रखना है ना ही ज़्यादा, तो ये भी आपको ध्यान में ही रखना है। अब यहाँ मैंने लिया है दही। तो देखिए अभी गर्मियों के टाइम में सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है दही जमाने की। तो दही देखिए गर्मियों में बिल्कुल भी बढ़िया नहीं जमता है, तो उसके लिए मैं एक छोटी सी टिप बताऊंगी। आपको क्या करना है कि जब भी आप दही जमाएं तो ये इस तरह का प्लेट बिल्कुल भी दही के ऊपर ना रखें। इससे क्या होता है कि दही अच्छे से नहीं जमता है, जो दूध होता है और पानी होता है वो अलग-अलग हो जाता है। तो ये एक छोटी सी टिप ज़रूर है लेकिन बहुत ही काम की है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको देखिए लेना है जाली। तो इस तरह का जो जाली होता है वो आप रखिएगा, बहुत ही बढ़िया से आपका दही जमेगा। तो फ्रेंड्स आपको ये तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपका गर्मियों में दही और भी अच्छे से नहीं जमता है तो मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं आपको अलग सी वीडियो बना के उसके साथ ज़रूर से टिप्स शेयर करूँगी। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। यहाँ देखिए मैंने एक छोटी सी कटोरी ली है और उसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा दही। तो ताज़ा फ्रेश आपको दही डालना है, ना तो खट्टा डालना है ना ही मीठा। साथ में मैंने मलाई भी थोड़ी इसमें ऐड कर ली है। अब देखिए हमें लेना है थोड़ा सा कोलगेट।
तो यहाँ मैं थोड़ा कोलगेट डाल लेती हूँ और देखिए अब हमें क्या करना है कि अच्छे से इसको मिक्स करना है। तो मिक्स करने के लिए हमें कोई चम्मच की ज़रूरत नहीं होगी, हमें सिर्फ अंगुली से ही इसको मिक्स करना है, ताकि क्या है कि जो हमने कोलगेट डाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और सबसे आपको यूज़फुल टिप्स कौन सी लगी है ये भी मुझे कमेंट करिएगा। तो फ्रेंड्स, अब देखिए करना क्या है कि यहाँ मैंने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद इसका हम यूज़ कैसे करेंगे, तो देखिए फ्रेंड्स, होता क्या है कि हमारे हाथों में जो दाग धब्बे हो जाते हैं छोटे-छोटे और तिल हो जाते हैं या हमारे फेस के ऊपर छाइयाँ पड़ जाती है, तो उसके लिए आपको ये सोल्यूशन बनाना है। तो अब देखिए आपको लगाना कैसे है, सेम मैं जैसे हाथ पे लगा रही हूँ वैसे ही आपको अपने फेस पे लगाना है। तो आप चाहे तो गर्दन पर भी इसको लगा सकते हो। कभी कभार क्या होता है कि पसीने की वजह से हमारी गर्दन काली पड़ जाती है और उसमें जो भी हम गहना पहनते हैं, चेन डालते हैं, तो उसकी वजह से भी हमारी गर्दन काली पड़ जाती है, तो वहाँ पर भी आप ये अप्लाई कर सकते हो। तो अब देखिए अच्छे से इसको इस तरह से थोड़ी देर मसाज करना है। और फ्रेंड्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे ताकि सभी के लिए वीडियो काम आए। और वीडियो अगर पसंद आ रही है तो हमेशा की तरह एक लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा, मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके एक लाइक करने से। अब देखिए मैंने अच्छे से मसाज कर लिया है और अब कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लीजिए या फिर कॉटन लेके अच्छे से इसको पोंछ लीजिए। तो आप देख सकते हो जब भी मैं इसको पोंछ रही हूँ तो कितना बढ़िया तरीके से ये साफ़ हो चुका है। पहले देखिए कितना ये सांवला दिख रहा था हम मेरा हाथ, अब देखिए ये कितना साफ़ दिख रहा है। तो आप इस तरह से अपने फेस पे, गर्दन पे कहीं पर भी अप्लाई कर सकते हो। यहाँ आप देखिए फ़र्क नज़र देख सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं हम ये धो के। तो यहाँ मैं आपको धो के भी दिखा रही हूँ। देखिए धोने के बाद कितना बढ़िया तरीके से आप देख सकते हो फ़र्क। तो देखिए जहाँ पर मैंने अप्लाई किया था वहाँ पर आप कलर देख सकते हो और जहाँ पर नहीं किया है तो वहाँ पर भी आप देख सकते हो। देखिए तो फ्रेंड्स, मैं अपनी वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही यूज़फुल वीडियो के साथ। Bye bye, take care.